तो दोस्तों नेक्स्ट ईयर 2022 में हमें बहुत से Upcoming Flegship Phones देखने को मिलने वाली है, वो भी दोस्तों स्नैपड्रैगन के latest and crazy chipset Snapdragon 8 Gen 1 के साथ। तो दोस्तों ये तो बहुत ही ज़्यादा क्रेजी होने वाली है नेक्स्ट ईयर। एंड दोस्तों यहाँ पे तो वैसे बहुत से Smartphones हैं जो कि लॉन्च करने वाली है नेक्स्ट ईयर, बट दोस्तों यहाँ पे जो कुछ फ़ोन्स हैं जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको लॉन्च करने वाली है सैमसंग गैलेक्सी S22 and दोस्तों oneplus 10, इसी तरह के बहुत से Smartphones लॉन्च करने वाली है 2022 नेक्स्ट ईयर में। सो दोस्तों स्पेशली आज की इस वीडियो में मैं उसी सब स्मार्टफोन के बारे में बात करने वाला हूँ कि क्या कुछ अपग्रेडेशन वगैरह हमें देखने को मिलने वाली है हमारे Upcoming Flegship Phones में। सो चलिए करते हैं वीडियो को start without wasting a second. तो दोस्तों यहाँ पे जो हमें सबसे पहला स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं वो है दोस्तों I Q 9, जो कि दोस्तों लास्ट ईयर I Q 8 जो लॉन्च किया था उसका सक्सेसर होने वाला है। एंड दोस्तों एक बात मैं बोलूँ, यहाँ पे जो मुझे I Q series का मतलब I Q का कोई भी फ़ोन है उसका जो सबसे अच्छा चीज़ लगता है कि I Q जब भी अपना कोई भी फ़ोन को लॉन्च करता है इंडिया में या फिर लाता है तो वहाँ पे हमें उस समय जो भी स्नैपड्रैगन का जो भी लेटेस्ट चिपसेट रहता है तो उसे उसमें यहाँ पे दिया जाता है। जैसे कि आप लास्ट ईयर ही देख लो, वहाँ पे जब I Q 8 launch किया था तो उस समय स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट चिपसेट था triple eight, Snapdragon, Qualcomm Snapdragon triple eight, तो वही हमें उसमें देखने को मिला था। सो I hope कि हर बार की तरह इस बार भी हमें इसमें जो अभी लेटेस्ट चिपसेट चल रही है स्नैपड्रैगन की, स्नैपड्रैगन 8 जेन 1, वही हमें देखने को इसमें मिलेगी। सो वो तो बहुत ही क्रेजी चिपसेट है दोस्तों, जैसा कि आपने दोस्तों उसका अंतुतु वगैरह देखा ही होगा, तो इस साल वो बहुत ही एक क्रेजी स्मार्टफोन होने वाली है दोस्तों। एंड और दोस्तों इस फ़ोन में आपको 144 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश के साथ इस फ़ोन में आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों इसका जो कैमरा है, इसका जो फ्रंट कैमरा है, वहाँ पे आपको दोस्तों जैसे वीवो में गिम्बल स्टेबलाइजेशन वगैरह देखने को मिली थी, तो सेम इसके फ्रंट कैमरा में भी आपको यहाँ पे गिम्बल स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों यहाँ पे एज यूजुअल यहाँ पे बैक साइड में आपको ट्रिपल रियर कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों यहाँ एक बात और, जो भी गेमर्स हैं जो I Q के फ़ोन पसंद करते हैं गेमिंग के लिए, तो उनके लिए दोस्तों ये फ़ोन और भी ज़्यादा अपग्रेडेबल हो चुकी है। इसमें दोस्तों और भी बहुत अच्छा यहाँ पे आपको गेमिंग एक्सपीरियंस होने वाली है। सो अगर आप गेमिंग फ़ोन का वेट कर रहे हो तो I Q 9 का आप ज़रूर से ज़रूर वेट करना। एंड दोस्तों नेक्स्ट ईयर Xiaomi 12 सीरीज का भी आपको यहाँ पे लॉन्चेस देखने को मिल जाएगी। शायद से आपको फर्स्ट क्वार्टर में ही 2020 के फर्स्ट क्वार्टर में ही आपको इसका लॉन्च देखने को मिल जाए, जिसमें कि आपको दोस्तों स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का चिपसेट देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों यहाँ पे बैक साइड में आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। एंड सामने के कैमरा में यहाँ आपको इन डिस्प्ले कैमरा वगैरह देखने को मिलने वाली है। एंड दोस्तों और भी जो फ्लेक्सी फीचर्स वगैरह होता है वो सभी आपको इस फ़ोन में देखने को मिलने वाली है। दोस्तों तो oneplus वाले भी पूरे रेडी टू सेट हैं अपने oneplus 10 को लॉन्च करने के लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट ईयर 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में आपको oneplus 10 भी देखने को मिलने वाली है, जहां पे दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों यहाँ पे एक बात और दोस्तों, यहाँ पे जो कलर ओ एस थी इसकी, जो ऑक्सीजन ओ एस एंड कलर ओ एस थी ओप्पो एंड oneplus की, उसे जो इंटीग्रेट करके एक नया ओएस निकाला गया है, तो शायद से वही ओएस आपको इस फ़ोन में आप देखने को मिले। यही फ़ोन नहीं, बाकी के कुछ दिन के बाद अपडेट के द्वारा दोस्तों सभी फ़ोन में आपको यही नया वाला ओएस देखने को मिलेगा, colour OS and oxygen O के ओएस के इंटीग्रेशन वाला। एंड दोस्तों लास्ट ईयर जो आपको हसल ब्लेड का लेंसेज आपको oneplus 9 सीरीज में देखने को मिला था, तो सेम यहाँ पे कुछ और इम्प्रूवमेंट के साथ, यहाँ पे कुछ और अपग्रेडेशन के साथ यहाँ पे आपको oneplus 10 सीरीज में आपको ये कैमरा लेंसेज देखने को मिलने वाली है। तो भाई हम लोग मोटोरोला को कैसे भूल गए, जो कि दोस्तों 2021 में कहर मचा के रखा है। कोई सा भी प्राइस सेगमेंट आप देख लो, कोई सा प्राइस सेगमेंट के साथ आप मोटोरोला का फ़ोन को ढूंढ लो तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। इस बार दोस्तों हर प्राइस सेगमेंट के साथ इसने फ़ोन को लॉन्च दिया है। सो दोस्तों नेक्स्ट ईयर भी आपको मोटोरोला मोटो एज थर्टी अल्ट्रा के नाम से आपको इसका Flegship फ़ोन देखने को मिल रहा है, जिसमें कि आपको दोस्तों सेम आपको स्नैपड्रैगन एट जेन वन का चिपसेट देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों कहा जाता है कि मोटोरोला का सबसे पावरफुल फ़ोन होने वाला है इस चिपसेट के साथ। और दोस्तों डिस्प्ले में यहाँ पे दोस्तों आपको 144 हर्ट्ज रिफ्रेश के साथ यहाँ पे ओलेड डिस्प्ले पैनल देखने को मिल रही है। एंड साथ ही दोस्तों यहाँ पे एच डी आर टेन का आपको सर्टिफिकेशन इसके डिस्प्ले में देखने को मिल रही है। कैमरे की बात करें तो यहाँ पे आपको फ्रंट साइड में पंच होल में 60 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर देखने को मिल रहा है एंड रियर से साइड में आपको क्वाड कैमरा सेटअप वगैरह देखने को मिलने वाली है। एंड हाँ दोस्तों next year Samsung Galaxy S twenty twenty two जो कि दोस्तों सैमसंग के इस साल के मोस्ट अवेटेड फ़ोन है, उसकी लॉन्चेज भी हमें देखने को मिलने वाली है। शायद से दोस्तों फर्स्ट क्वार्टर में ही आपको 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में इसका भी आपको लॉन्चेज देखने को मिल सकती है। यहाँ पे जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है यहाँ पे देखने का इस फ़ोन का, तो यहाँ पे जो मुझे सबसे बुरी चीज़ लगती है सैमसंग वालों की, तो सैमसंग अपना कोई सा भी फ़ोन जब बाहर ग्लोबली लॉन्च करती है तो वहाँ पे अच्छे अच्छे चिपसेट को यूज़ करते हैं, जैसे कि स्नैपड्रैगन और भी बेहतर बेहतर चिपसेट वगैरह को यूज़ करती है। बट इंडिया में आते दोस्तों वो एक्सोनस को पकड़ के बैठ जाती है। मुझे ये बात समझ ही नहीं आती भाई, इतना इतना प्राइस लेते हो तुम भाई, डेढ़ लाख दो लाख का फ़ोन लाते हो, बट दोस्तों वहाँ पे भद्दा सा एक्सोनस चिपसेट आप ला के दे देते हो। यो का भाई वहाँ पे स्नैपड्रैगन भी तो आप यूज कर सकते हो। सो आई होप कि दोस्तों इस बार वो कुछ इंप्रूवमेंट करके लाए, कुछ अपग्रेडेशन करके लाए और हमें यहाँ पे स्नैपड्रैगन का जो लेटेस्ट चिपसेट है स्नैपड्रैगन एट जेन वन, जो कि हर Flegship फ़ोन में, ज़्यादातर हर Flegship फ़ोन में हमें ये चिपसेट देखने को मिल रही है, तो शायद से हमें सैमसंग में इस बार ये देखने को मिल जाए। एंड कुछ और स्पेसिफिकेशंस वगैरह की बात करें तो यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश के साथ दोस्तों एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलने वाली है। एंड दोस्तों यहाँ पे एस पेन तो फैन में देखने को मिलने वाली है, इस फ़ोन में एस पेन तो देखने को मिलने वाली है, बट दोस्तों यहाँ पे जो अल्ट्रा वेरिएंट होगा बस वहीं पे आपको एस पेन वगैरह देखने को मिलने वाली है। सो, दोस्तों आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर देना, बिकॉज दोस्तों आपके एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब से हम लोग को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशंस मिलती है। सो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।